नमस्कार और वेलकम टू तमनास एजुकेशन वर्ल्ड आज इस वीडियो में हमें आपके साथ शेयर करूंगी क्या बच्चों को स्मॉल एंड बिग नंबर कैसे समझा सकते हैं बहुत ही आसन तरीके से आप जब फर्स टाइम अपने बच्चे को स्मॉल एंड बिग नंबर इ क्या पर पहले हम बच्चों को बन डिजिट सिखाएंगे लोन डिजिट कहले थो नंबर है उनमें स्मॉल और बिग पाइंड करना सिखाएंगे जैसे आप देख सकते हैं मैंने यां दो नंबर लिए थी एक तो बच्चों को आपको यह बताना है कि जो नंबर इस नंबर लाइन में पहले आता है जो नंबर पहले आता है वो small number होगा जैसे बच्चे इसमें देखेगा पहला number है 3 बच्चे यहां से देखेगा इसमें 3 3 यहां है और 8 यहां है पहले क्या आ रहा है थ्री तो थ्री स्मॉल नंबर है थ्री पहले आ रहा है इसलिए थ्री स्मॉल नंबर है एट बाद में आ रहा है तो एट बिक नंबर है दिहान रखें स्मॉल और बिक एक साथ बताना है आपको बच्चे को जैसे मैं और भी नमबर ले लेती हूँ 1 and 5 अब नमबर लाइन में देखेंगे कि पहले क्या आ रहा है पहले 1 आ रहा है 5 बाद में आ रहा है तो 1 small number है 1 क्या है small number अब बच्चे को ये चीज़ दिमाग में बठा दें उसके कि जो पहले आता है वो small number होगा तो दूसरे number अटोमेटिक big number हो चाहेगा ये number लाइन अगर बच्चे ऐसे करने में confused हो रहे हैं तो आप number ऐसे लिख के दे सकते हैं बच्चे counting लिखते हैं तो vertical position में ही लिखते हैं 1, 2, 3 तो आप vertical में लिख के दे सकते हैं लेकिन concept वही है सेम यही pattern हम two digit में भी follow करेंगे two digit में हमें आगे वाला number देखना है हम कोई भी number पढ़ते हैं तो कैसे पढ़ते हैं 2, 5, 25 तो हमें आगे वाला number देखना है जिसमें आगे 2 है इसमें 4 है तो पहले क्या आ रहा है number land में देखेंगे 2 बाद में आ रहा है 4 तो 25 स्मॉल number होगा हमें सिब आगे वाला number देखना है पहले 2 आता है 4 बाद में आता है इसलिए 25 स्मॉल number है और 48 बिग number है अब एक और चीज आती है जब फर्स डिजिट सेम हो दोनों में जैसे मैं यह दो नमबर लिए 52, 56 दोनों में पहला वाला number तो 55 है अब कैसे पता करें तो इसके लिए हम दूसरा वाला number देखेंगे दूसरा वाला इसमें है 2, इसमें है 6 अब पहले क्या आता है यह number line में देखो पहले क्या आता है 2, बाद में आता है 6 तो 52 स्मॉल number हुआ और 56 बिग number हुआ आप यह बच्चे को बार बार पैक्टिस कराएंगे तो यह चीज उसके दिमाग में अपने आप ही बैठ जाएगी जो number पहले आता है वो स्मॉल होता है तो वो counting बच्चे को आती है सबको तो वो बहुत आसानी से कर लेंगे number line बनाने के आपको बार बार जरूत नहीं पड़ेगी बस अब जब शुरुआत में करा रहे हैं तो कुछ दिन उसको number line पे ही करवाईए two digits के बाद आप number बढ़ा सकते हैं two numbers के बाद आप number three numbers में करा सकते हैं four numbers में करा सकते हैं तरीका वही सेम रहेगा जैसे मैं यहां ले लेते हूं two five nine आप बच्चे को बोलेंगे find the smallest number find the smallest number अब बच्चा देखेगा इन तीनों में से सबसे पहले क्या आता है जब वो counting बोलना है start करेगा या number line में देखेगा तो सबसे पहले two आता है two smallest number हुआ अभी सेम इसमें पूछो which is the biggest number फिर से वही pattern अपनाएगा फिर से counting बोलेगा या फिर number line में देखेगा सबसे पहले two आया फिर five आया बचा गया nine तो nine biggest number हो गया I hope आपको मेरी वीडियो helpful लगी होगी अगर helpful लगी है तो एक like बटन जरूर दबा दे और चैनल को सबस्क्राइब कर ले ऐसी और वीडियो के लिए थैंक्यू फर वाचिंग